हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सबका आपका अपना यूट्यूब चैनल Ab Padhega India में। आज हम लेकर आए हैं आपके लिए प्रैक्टिस सेट नंबर 14, जो कि Bihar daroga mains के लिए platform Vol 2 के बुक से चलाया जा रहा है। 1 से 13 तक के सेट ऑलरेडी अपलोडेड है, अगर आप नहीं देखे हैं तो जाके देख सकते हैं। साथ ही साथ अगर आप हमारे चैनल पर नए जुड़े हैं या अभी तक चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा और साथ ही साथ बेल आइकन दबा दीजिएगा ताकि हमारे सारे वीडियो के नोटिफिकेशन आपको मिलते रहें। आपको इसके अलावा हमारे चैनल्स पे और हिस्ट्री, ज्योग्राफी या लूसेंट का ऑब्जेक्टिव्स का सीरीज चलाया जा रहा है, वो भी अगर आप नहीं देखें तो जाके देख सकते हैं, जो कि आपके आने वाले सारे एग्जाम्स के लिए, खासकर Bihar SI Mains के लिए काफ़ी फ्रूटफुल साबित होंगे आप लोगों के लिए। चलिए तो बढ़ते हैं अपने क्वेश्चन की तरफ। आज का जो हमारा पहला क्वेश्चन है वो कह रहा है कि 1789 इसकी क्रांति के बाद फ्रांस के किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित की गई थी। मतलब क्वेश्चन आपसे जो कह रहा है वो कह रहा है 1789 की क्रांति के बाद फ्रांस में किस प्रकार की शासन व्यवस्था स्थापित की गई थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक राजतंत्र, यानी वहां गणतंत्र स्थापित किया गया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के बाद। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number second. Question number second कह रहा है कि जुते हुए खेत का प्रमाण किस हड़प्पाई स्थल से मिला है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, कालीबंगन से हमें जुते हुए खेत का साक्ष्य प्राप्त हुआ है। कालीबंगन की अगर हम बात करते हैं तो ये फिलहाल राजस्थान के गंगानगर जिला में स्थित है। और कालीबंगन से एक और चीज याद रखिएगा कि कालीबंगन से यहाँ अलंकृत ईंट का प्रमाण भी प्राप्त हुआ है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन में। एक चीज और याद रखिएगा, और ऑप्शंस को मैं थोड़ा सा यहाँ पे एक्सप्लेन कर देता हूँ। मोहनजोदाड़ो से याद रखिएगा कि मोहनजोदाड़ो में सूती वस्त्र का प्रमाण मिला था। साथ ही साथ यहाँ से याद रखिएगा कि पशुपतिनाथ की मूर्ति भी यहाँ से मिली थी और एक नर्तकी का एक काष्ठ प्रतिमा भी यहाँ से मिला था। ठीक है, अगर हम हड़प्पा की बात करते हैं तो हड़प्पा से याद रखिएगा कि हड़प्पा की मोहरों पर सबसे अधिक एक श्रृंगी पशु का अंकन, पशु का अंकन मिलता है। ठीक है, और चहुंदाड़ों से याद रखिएगा कि यहाँ जो है मकान मनके बनाने के कारखाने जो थे वो लोथल और चहुंदाड़ों से मिलते हैं। क्लियर है? चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number third. Question number third कह रहा है कि भारत में हरित क्रांति किस दशक में हुई थी। तो इसका जो सही आंसर है वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, 1960 के दशक में। जनरली जो भारत में हरित क्रांति शुरू हुई थी वो उन्नीस सौ छियासठ सड़सठ में शुरू हुआ था। तो इस कब शुरू हुआ है? 1960 के दशक में शुरू हुआ है। ठीक है, अगर हम बात हरित क्रांति की करते हैं तो हरित क्रांति का जो जनक माने जाते हैं वो नॉर्मन बोरलॉग को माना जाता है। लेकिन अगर आपसे क्वेश्चन पूछ दे कि भारत में हरित क्रांति का जनक कौन है, तब उसका आंसर हो जाएगा एम एस स्वामीनाथन। एक और चीज हरित क्रांति से याद रखिएगा कि हरित क्रांति का जो जन्मभूमि है वो माना जाता है पंतनगर कृषि विश्वविद्यालय को। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number 4। Question number 4 कह रहा है कि यंग यूरोप की स्थापना किसने की थी। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मेजनी ने। इनका जो पूरा नाम था वो था ग्यूसेप मेजनी। ठीक है, ग्यूसेप मेजनी, माजनी जिसको हम लोग बोल सकते हैं। ठीक है, और ये अंग यूरोप एक क्या था, एक अंतर्राष्ट्रीय संघ था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number five. Question number five कह रहा है कि मराठों द्वारा अंग्रेजों के साथ सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में जो सलवाई की संधि हुई थी किसके आग्रह पर की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सिंधिया के आग्रह पर किया गया था। जो देखिए अगर हम बात सलवाई की, पहले आप याद कीजिए प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कब से कब, सत्रह सौ पचहत्तर से लेके बेरासी तक। ठीक है, और ये जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध था यही सलवाई की संधि जो फिर अठारह सौ सत्रह सौ बेरासी ईस्वी में हुई और उसी के बाद ये जो प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध हुआ ये समाप्त हुआ। तो कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछा जाता है कि प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध कौन सी संधि के साथ खत्म हुआ था, तो उसका आंसर हो जाएगा सलवाई की संधि। ठीक है, तो ये जो प्रथम आंग्ल मराठा सत्रह सौ पचासी से बेरासी के बीच हुआ, इसी में जो पेशवा माधवराव के जो ये पेशवा माधवराव के कार्यवाहक महादजी थे सिंधिया, ठीक है, और इनके एवं अंग्रेजों के बीच प्रथम आंग्ल मराठा युद्ध को समाप्त करने के लिए एक संधि हुई थी और वही संधि सलवाई की संधि कहलाई। क्लियर है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number six. Question number six कह रहा है कि सबसे अधिक बोली लगाने वालों की भूमि राजस्व वसूल करने का अधिकार देने की व्यवस्था का प्रारंभ सर्वप्रथम किसने किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग के द्वारा स्टार्ट किया गया था। देखिए अगर हम बात लॉर्ड वॉरेन हेस्टिंग की करते हैं तो सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में, ठीक है, सत्रह सौ इकहत्तर ईस्वी में वारेन हेस्टिंग जो था वो लगान व्यवस्था में सुधार के उद्देश्य से दीवानी अधिकार अपने हाथों में ले लिया था। ठीक है, और लगान जो वसूली का कार्य था वो स्वयं के निरीक्षण में करवाना स्टार्ट करवा दिया था। ठीक है, और वही फिर वारेन हेस्टिंग ने बोली लगाने की प्रथम प्रथा शुरुआत करवाई, जिसमें जो सर्वाधिक ऊंची बोली लगाता था उसको लगान वसूली के लिए पांच वर्षों का पांच वर्षीय अधिकार दे दिया जाता था। लेकिन फिर ये सत्रह सौ इकहत्तर में तो ये स्टार्ट हुआ, लेकिन फिर जाके सत्रह सौ सतहत्तर ईस्वी में ये जो पांच वर्षीय अधिकार दिया जाता था उसको घटा के एक वर्षीय अधिकार कर दिया गया। ठीक है, लेकिन ये पूरी तरह से ये जो व्यवस्था थी लगान वसूली की, सबसे मतलब बोली लगा के जो लगान प्रथा हुई, ये पूरी तरह से आप कह सकते हैं कि ये जो पूरी तरह से असफल रहा था ये। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number seven. Question number seven कह रहा है कि वर्ष उन्नीस सौ बीस में लाहौर से लाला लाजपत राय द्वारा कौन सा उर्दू समाचार पत्र प्रारंभ किया गया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number A, Vande Mataram प्रारंभ किया गया था। ठीक है, और ये इतना ज्यादा लोकप्रिय हो गया था कि उस टाइम में भी पांच हजार प्रतियां इसकी प्रतिदिन मतलब लोगों तक पहुंचाई जाती थी। ठीक है, फिर इसमें कुछ विवाद हो गया और विवाद होने के बाद उन्नीस सौ सत्ताईस ईस्वी में इस समाचार पत्र को पुलिस द्वारा जबरन बंद करवा दिया गया, जब जब्त करवा लिया गया, ठीक है। और साथ ही साथ लाला लाजपत राय से एक और चीज़ याद रखिएगा कि इन्होंने फिर जब ये बंद हो गया वंदे मातरम, तो फिर इन्होंने लाहौर से ही द पीपुल नामक साप्ताहिक अंग्रेजी समाचार का भी संपादन लाला लाजपत राय के द्वारा ही किया गया था। क्लियर है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number eight. Question number eight कह रहा है कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष निम्नलिखित में से कौन थी। देखिए इसमें दो टाइप के क्वेश्चन पूछे जाएंगे। एक पूछा जाएगा भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम महिला अध्यक्ष, एक क्वेश्चन पूछा जाएगा कि भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की पहलम प्रथम भारतीय महिला अध्यक्ष। तो भारतीय अगर पूछेगा तब आंसर हो जाएगा सरोजनी नायडू, लेकिन यहाँ भारतीय नहीं लगाया है तो यहाँ आंसर हो जाएगा option number B Annie Besant के द्वारा स्टार्ट अध्यक्षता किया गया था। देखिए अगर हम बात भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की करते हैं तो कुल भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के अधिवेशन में तीन बार ऐसा समय आया कि किसी लेडीज के द्वारा, मतलब तीन लेडीज के द्वारा अध्यक्षता किया गया था, ठीक है। पहली लेडीज थी श्रीमती एनी बेसेंट, ठीक है। श्रीमती एनी बेसेंट कब की थी? 1917 में जो कांग्रेस का तैंतीसवां अधिवेशन था जो कोलकाता में हुआ था, उसकी अध्यक्षता श्रीमती एनी बेसेंट के द्वारा किया गया था। फिर उसके बाद श्रीमती सरोजनी नायडू के द्वारा किया गया 1925 ईस्वी में इकतालीसवां संविधान, इकतालीसवां राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन जो कि कानपुर में हुआ था। एक और तीसरा नाम याद रखिएगा नलिनी सेन गुप्ता, जो कि 1933 में की थी, कांग्रेस का वो अड़तालीसवां कांग्रेस अधिवेशन था और कलकत्ता में हुआ था, ठीक है। तो ये तीनों नाम याद रखिएगा, एनी बेसेंट, सरोजनी नायडू और नलिनी सेन गुप्ता। याद करने का आपको मैं तीनों का एक चीज बता देता हूं, याद रखने का सबसे अच्छा तरीका है, एक का याद रखिएगा सिर्फ एनी बेसेंट का कि इन्होंने 1917 में किया था और फिर उसमें ठीक आठ साल जोड़ दीजिएगा तो 1925 आ जाएगा। 1925 में सरोजनी नायडू ने किया था और फिर इसमें आठ साल जोड़ दीजिएगा तो 1933 आ जाएगा, जिसमें नलिनी सेन गुप्ता ने किया था, ठीक है। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number nine. Question number nine कह रहा है कि 1905 ईस्वी में बंगाल विभाजन किस वायसराय ने किया था? तो बंगाल विभाजन का जो देखिए बंगाल विभाजन हुआ था किसके कार्यकाल में, अगर हम बात करेंगे तो हो जाएगा लॉर्ड कर्जन, इसका सही आंसर ऑप्शन नंबर बी, ठीक है। अगर हम बात लॉर्ड कर्जन की करते हैं तो ये कब से कब तक, 1899 से लेके 1905 तक ये शासन किया था। देखिए 1905 में दो आए थे, मतलब 1905 में ही लॉर्ड कर्जन खत्म होके फिर 1905 से 1910 आया था लॉर्ड मिंटो द्वितीय। तो कंफ्यूज नहीं होइएगा यहाँ पे, 1905 इसमें भी जुड़ा हुआ है, 1905 इसमें भी जुड़ा हुआ है, लेकिन बंगाल विभाजन जो हुआ था वो लॉर्ड कर्जन के टाइम में हुआ था, लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में नहीं। लॉर्ड मिंटो द्वितीय के कार्यकाल में हुआ 1906 में मुस्लिम लीग की स्थापना और 1907 में सूरत अधिवेशन में कांग्रेस का विभाजन, ठीक है। और यहाँ अगर बंगाल विभाजन की बात करेंगे तब आंसर हो जाएगा option number B Lord Minto, ठीक है। चलिए अब प्रभावी कब हुआ था बंगाल विभाजन, ये भी याद रखिएगा डेट के साथ, 16 अक्टूबर 1905 को प्रभावी हो गया था।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number ten. Question number ten कह रहा है कि किस चीनी राजा ने 220 ईसा पूर्व चीन की विशाल दीवार के निर्माण के लिए कार्य प्रारंभ किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, C Hang Ti के द्वारा ये स्टार्ट किया गया था। और ये जो दीवार है चीन की दीवार, चीन की उत्तरी सीमा से सुरक्षा की दृष्टि से ये दीवार का निर्माण करवाया गया था। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि हमारा question number eleven. Question number eleven कह रहा है कि मोहम्मद गोरी ने जयचंद को किस युद्ध में पराजित किया था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा चंदावर का युद्ध, यानी ऑप्शन नंबर सी। हुआ कब था चंदावर का युद्ध? ग्यारह सौ चौरानवे ईस्वी में। ये जो राजा जयचंद था वो क्या था? गहड़वाल का राजा था। ठीक है, कन्नौज में जो गहड़वाल था उसका राजा था ये राजा जयचंद। ठीक है, और यहाँ से एक चीज और याद रखिएगा कि जब तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था, ठीक है, थोड़ा सा बैक में आइए, जब तराइन का द्वितीय युद्ध हुआ था ग्यारह सौ बानवे ईस्वी में, ठीक है, इसके ठीक दो साल पहले, चंदावर के ठीक साल दो साल पहले तराइन का जो द्वितीय युद्ध हुआ था उसमें मोहम्मद गोरी ने पृथ्वीराज चौहान को हराया था, याद होगा आप लोग को। और इसी में ये पृथ्वीराज चौहान से इसका दुश्मनी था जयचंद को, और जयचंद ने मोहम्मद गोरी की सहायता की थी। ठीक है, और फिर चंदावर के युद्ध में मोहम्मद गोरी ने जयचंद को पराजित किया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा question number twelve. Question number twelve कह रहा है कि निम्नलिखित में से किसे काला श्याम पगोडा के नाम से जाना जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कोणार्क मंदिर, यानी ऑप्शन नंबर सी। ठीक है, अगर हम बात शोर मंदिर करते हैं तो ये महा महाबलीपुरम में है, जिसको रथ मंदिर भी कहा जाता है। और ये जो शोर मंदिर महाबलीपुरम का जो मंदिर है वो किसने निर्माण करवाया था? नरसिंह वर्मन प्रथम के द्वारा करवाया गया था। खजुराहो का मंदिर की अगर हम बात करते हैं तो ये एमपी के छत एमपी में मतलब मध्य प्रदेश में छतरपुर जिला में है और इस चंदेल वंश के द्वारा निर्मित करवाया गया था। और अगर हम देवगढ़ की मंदिर की बात करते हैं तो इसका निर्माण जो हुआ था वो गुप्त काल में हुआ था। और देवगढ़ मंदिर से एक चीज़ याद रखिएगा कि ये नागर शैली का भारत में प्रथम मंदिर है। ठीक है, कौन से? नागर शैली का भारत में प्रथम मंदिर है। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ जो कि है हमारा question number thirteen. Question number thirteen क्या कह रहा है? कह रहा है कि अलमाटी बांध किस नदी पर बना हुआ है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कृष्णा नदी, यानी ऑप्शन नंबर सी। कृष्णा नदी से और चीज याद रखिएगा कि कृष्णा नदी पर नागार्जुन सागर परियोजना और ऊपरी कृष्णा परियोजना भी है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है question number fourteen. Question number fourteen कह रहा है कि इनमें से भारत का प्रमुख जलयान निर्माण केंद्र कौन सा है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए कोचीन। ठीक है, और कोचीन से याद रखिएगा कि कोचीन जो है वो भारत का सबसे बड़ा प्रांगण वाला भी बंदरगाह है। और कोचीन बंदरगाह को और क्या कहा जाता है? पूर्व का वेनिस भी कहा जाता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फिफ्टीन।
क्वेश्चन नंबर 15 कह रहा है कि भारत में कुल्लू घाटी निम्नलिखित में से किसकी खेती के लिए प्रसिद्ध है? तो कुल्लू घाटी की अगर हम बात करते हैं तो ये सेब की खेती के लिए प्रसिद्ध है, ठीक है। और ये कहाँ है कुल्लू घाटी? हिमाचल प्रदेश में है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, सेब। सेब के लिए देखिए जनरली जम्मू कश्मीर और हिमाचल प्रदेश, यही दो राज्य है जो भारत में सेब के लिए प्रसिद्ध है। अगर हम बात यहाँ ऑप्शन की कर लेते हैं तो आलू की बात करते हैं तो आलू सबसे ज्यादा कहाँ होता है? यूपी, उत्तर प्रदेश में होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 16। क्वेश्चन नंबर 16 कह रहा है कि निम्नलिखित में से वह इस्पात संयंत्र कौन सा है जिसकी स्थापना द्वितीय पंचवर्षीय योजना के दौरान नहीं की गई थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कौन? बोकारो इस्पात संयंत्र योजना, ठीक है। इसका स्थापना कब हुआ था? बोकारो इस्पात संयंत्र योजना की अगर बात करते हैं तो इसका स्थापना हुआ है 1968 में। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना की हम बात करते हैं तो पहली पंचवर्षीय योजना कब? उन्नीस सौ इक्यावन से उन्नीस सौ छप्पन। और द्वितीय पंचवर्षीय योजना कब? उन्नीस सौ छप्पन से लेके उन्नीस सौ इकसठ। और इसका हुआ कब? उन्नीस सौ अड़सठ में। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा बोकारो। और ये जो भिलाई, दुर्गापुर और राउरकेला है ये सब हुआ था कब? द्वितीय पंचवर्षीय योजना में ही हुआ था, ठीक है। द्वितीय पंचवर्षीय योजना से और चीज याद रखिएगा कि जो द्वितीय पंचवर्षीय योजना था वो महालनोबिस मॉडल पर आधारित था और इसका जो मुख्य उद्देश्य था द्वितीय पंचवर्षीय योजना का वो था समाजवादी समाज की स्थापना। तो ये भी क्वेश्चन कभी-कभी पूछ लिया जाता है कि द्वितीय पंचवर्षीय योजना किस मॉडल पर आधारित था, तो उसका सही आंसर हो जाएगा पीसी महालनोबिस मॉडल पे आधारित था, ठीक है। अगर हम बात ऑप्शंस की कर लेते हैं तो भिलाई इस्पात कारखाना से याद रखिएगा कि भिलाई इस्पात कारखाना जो था वो रसिया के सहयोग से, उस टाइम यूएसएसआर था, ठीक है। दुर्गापुर की अगर हम बात करते हैं तो दुर्गापुर जो था वो ब्रिटेन के सहायता से, और राउरकेला इस्पात जो था वो जर्मनी की सहायता से लगा है, ठीक है। और अगर बोकारो इस्पात की बात करते हैं तो बोकारो भी रसिया के सहायता से, जो यूएसएसआर था उसके सहायता से लगाया गया था। आशा करते हैं कि आप लोगों को क्लियर हो गया होगा ये सारा चीज। चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 17। क्वेश्चन नंबर 17 कह रहा है कि निम्नलिखित में से बिजली का नवीकरण संसाधन कौन है। देखिए जनरली हम लोग एनर्जी सोर्सेज की अगर बात करते हैं तो उसको हम लोग दो टाइप में क्लासिफाइड करते हैं। एक है रिन्यूएबल सोर्सेज ऑफ एनर्जी और दूसरा है non renewable sources of energy. Renewable sources of energy का सिंपल सा मतलब है जिसको हम लोग री लगा हुआ है, मतलब हम लोग बार बार दोबारा यूज कर सकते हैं, और नॉन रिन्यूएबल का मतलब जिसको हम लोग दोबारा यूज नहीं कर सकते हैं। जैसे कि आज फॉर एग्जाम्पल रिन्यूएबल में हो गया solar energy, wind energy, hydro power, ये सब हो गया रिन्यूएबल सोर्सेज का एनर्जी का एग्जांपल। और नॉन रिन्यूएबल का बात करते हैं तो जितना भी फॉसिल फ्यूल्स आएगा, पेट्रोल, डीजल, केरोसिन ऑयल, ये सब किस में आ जाएगा, non renewable sources of energy में आ जाएगा, ठीक है। तो क्वेश्चंस की अगर हम बात करते हैं तो 17 क्वेश्चन है कि निम्नलिखित में से बिजली का नवीकरण, तो नवीकरण सोर्स इसमें कौन हो जाएगा, ऑप्शन नंबर ए पानी, हाइड्रो पावर जो अभी मैंने बताया जो पन बिजली है वो क्या है, नवीकरण सोर्स ऑफ एनर्जी है, संसाधन है।
नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 18। क्वेश्चन नंबर 18 कह रहा है कि सुनामी का मुख्य कारण क्या है? तो सुनामी का मुख्य कारण क्या है? इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, समुद्री सतह पर भूकंप। ठीक है, सुनामी एक जापानी शब्द है जिसका मतलब क्या होता है? अंतःसागरीय भूकंप होता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 19। क्वेश्चन नंबर 19 कह रहा है कि पृथ्वी के चारों ओर वायुमंडल के ताप स्तरण की तीन सुस्पष्ट विशेषताएं हैं, निम्नलिखित में से कौन सा एक पर तो भूस्पष्ट के ऊपर का सही विन्यास है? देखिए जनरली अगर हम बात करते हैं तो लेयर्स की बात हम लोग करते हैं तो पृथ्वी का जो लेयर्स है वो कुछ ऐसा है, ट्रोपोस्फेयर जिसको हम लोग क्षोभ मंडल कहते हैं, उसके बाद आ जाएगा स्ट्रेटोस्फेयर जिसको समताप मंडल कहते हैं, फिर ओजोनोस्फेयर, फिर आइनोस्फेयर, फिर एक्सोस्फेयर। तो ये क्या है, लेयर्स ऑफ एटमॉस्फेयर दिया हुआ है हमारा। तो इस क्वेश्चन का जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षोभ मंडल, समताप मंडल और थर्मोस्फेयर। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 20। क्वेश्चन नंबर 20 कह रहा है कि बिहार में प्राय कौन कैसी मिट्टी पाई जाती है? तो बिहार में भी, भारत में भी सबसे ज़्यादा जलोढ़ मिट्टी पाई जाती है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा। जलोढ़ मिट्टी से याद रखिएगा, जलोढ़ मिट्टी दो टाइप का होता है, एक को हम लोग नवीन जलोढ़ मिट्टी जिसको हम लोग खादर मिट्टी कहते हैं, और एक होता है पुरानी जलोढ़ मिट्टी जिसको हम लोग बांगर मिट्टी कहते हैं। तो जनरली अगर हम बात करते हैं बिहार की, तो गंगा नदी के जो उत्तरी भाग है, ठीक है, उसमें खादर मिट्टी होता है, और जो गंगा नदी का दक्षिणी भाग है उसमें बांगर मिट्टी होता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 21। क्वेश्चन नंबर 21 कह रहा है कि भारत की संविधान सभा के अध्यक्ष कौन थे? तो संविधान सभा के अध्यक्ष थे डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, राजेंद्र प्रसाद। देखिए अगर हम बात करते हैं संविधान के प्रथम और अस्थायी अध्यक्ष की, जो कि 9 दिसंबर 1946 को बनाया गया था, तो वो बनाया गया था किनको? सच्चिदानंद सिन्हा को। क्यों? क्योंकि वो सबसे वरिष्ठ थे और उस समय ये बनाया गया था फ्रांस की परंपराओं को देख के कि फ्रांस की परंपराओं में यही था कि जो सबसे वरिष्ठ होता है उसको अध्यक्ष बनाया जाता है। तो जो डॉक्टर सच्चिदानंद सिन्हा थे वो सबसे वरिष्ठ थे, इसलिए उनको अध्यक्ष बना दिया गया। लेकिन फिर उसके जस्ट बाद फिर राजेंद्र प्रसाद को अध्यक्ष बना दिया गया था। ठीक है, अगर हम बात यहाँ पे संविधान सभा की करते हैं तो संविधान सभा से कुछ कुछ चीज़ें और याद रखिएगा। एक जो दो क्वेश्चन है जो सबसे ज़्यादा पूछा जाता है कि संविधान सभा में महिलाओं की संख्या कितनी थी, तो महिलाओं की संख्या याद रखिएगा 15 और अनुसूचित जनजातियों की संख्या याद रखिएगा 33। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 22। क्वेश्चन नंबर 22 कह रहा है कि विश्व की प्रथम महिला प्रधानमंत्री कौन थी? तो देखिए इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, श्रीमती श्रीमायो भंडारनायके। और ये कहाँ के प्रधानमंत्री बनी थी? श्रीलंका के प्रधानमंत्री बनी थी 1960 ईस्वी के आसपास।
तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम इंदिरा गांधी की बात करते हैं तो इंदिरा गांधी भारत की प्रथम महिला प्रधानमंत्री बनी थी। अगर हम बात श्रीमती बेनजी-, बेनजीर भुट्टो की करते हैं तो ये पाकिस्तान की पहली मर-, प्रधानमंत्री बनी थी। और श्रीमती सरोजिनी नायडू की बात करते हैं तो ये कौन थी? ये भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की प्रथम भारतीय अध्यक्ष थी, जो 1925 के कानपुर अधिवेशन, जो कि इकतालीसवां अधिवेशन था, उसकी अध्यक्षता की थी। ठीक है, चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा क्वेश्चन नंबर 23। क्वेश्चन नंबर 23 कह रहा है कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय के न्यायाधीशों का निर्वाचन कौन करता है। देखिए, अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय आप लोगों का पता ही होगा कि अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय एक यूएन का पार्ट है, संयुक्त सभा का, मतलब यूएन यूनाइटेड नेशन का एक पार्ट है। और इसके मुख्यालय कहाँ है? द हेग नीदरलैंड में है। और इसमें सदस्यों की संख्या कितनी होती है? 15 होती है। और इसमें जो न्यायाधीशों की नियुक्ति होती है वो 9 वर्ष के लिए होती है। तो ये तो हो गया अंतर्राष्ट्रीय न्यायालय की चीज। अब बात आती है कि इसकी न्यायाधीशों की निर्वाचन कौन करता है। तो इसका न्यायाधीशों का जो निर्वाचन है वो महासभा और सुरक्षा परिषद संयुक्त रूप से करता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, महासभा तथा सुरक्षा परिषद संयुक्त रूप से करता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 24। क्वेश्चन नंबर 24 क्या कह रहा है कि निम्नलिखित में से संविधान का वह अनुच्छेद कौन सा है जो जम्मू और कश्मीर को विशेष दर्जा प्रदान करता था, जिसे संविधान की सूची से हटा दिया गया है। तो इसका जो सही आंसर है, अभी रिसेंटली आप लोग पढ़े ही होंगे कि 370 और 35 ए को हटा दिया गया है। तो सही आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 370 को हटा दिया गया है। ठीक है, और कब? देखिए, इसको राज्यसभा में पेश किया गया था 5 अगस्त 2019 को, वहां से पास हुआ। 6 अगस्त 2019 को इसको लोकसभा में पेश किया गया, वहां से भी पास हुआ। फिर 11 अगस्त 2019 को तत्कालीन राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद के द्वारा सिग्नेचर हो गया और इसको 370 को हटा दिया गया। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 25। क्वेश्चन नंबर 25 कह रहा है कि भारतीय संविधान का कौन सा भाग संविधान की आत्मा कहलाता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, उद्देशिका, यानी जो प्रियम्बल है वो संविधान की आत्मा कहलाता है। लेकिन अगर इस क्वेश्चन में देखिएगा, ध्यान कंफ्यूज नहीं होइएगा, इस क्वेश्चन में कभी-कभी ये पूछ लिया जाता है कि डॉक्टर अंबेडकर के द्वारा भारतीय संविधान का आत्मा किसे कहा जाता है, तब हो जाएगा अनुच्छेद 32, आर्टिकल 32, जो कि क्या है, संवैधानिक उपचारों का अधिकार है। तो इसी क्वेश्चन में अगर पूछा जाता कि अ, मतलब बी आर अंबेडकर के द्वारा कथनानुसार संविधान का आत्मा किसे कहा जाता है, तब आंसर हो जाता है ऑप्शन नंबर डी, संवैधानिक उपचारों का अधिकार, जो कि आर्टिकल 32 में है। और इसी आर्टिकल 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय जो होता है वो 5 तरह की रीट जारी करता है। रीट से एक चीज याद रखिएगा, रीट जारी करने का अधिकार सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय दोनों को है, लेकिन बत्तीस अनुच्छेद 32 के तहत सर्वोच्च न्यायालय करेगा और अनुच्छेद 226 के तहत उच्च न्यायालय करेगा। प्रस्तावना जो ये उद्देशिका है, प्रियम्बल जिसको हम लोग कहते हैं, इसका प्रियम्बल को कौन कहा था संविधान की आत्मा? तो डॉक्टर सुभाष कश्यप के द्वारा कहा गया है इसको संविधान की आत्मा। ठीक है, मूल अधिकार से याद रखिएगा कि मूल अधिकार को क्या कहा जाता है? संविधान का मैग्ना कार्टा कहा जाता है। और राज्य के नीति निदेशक के तत्व को क्या कहा जाता है? संविधान का आदर्श कहा जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 26। क्वेश्चन नंबर 26 कह रहा है कि राष्ट्रपति रामनाथ कोविंद ने निम्न में से किस देश में महात्मा गांधी की एक कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा स्विट्जरलैंड। स्विट्जरलैंड में इन्होंने अभी महात्मा गांधी की एक कांस्य प्रतिमा का उद्घाटन किया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 27। क्वेश्चन नंबर 27 कह रहा है कि लाइफ डिवाइन पुस्तक के लेखक कौन है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कौन? अरविंद घोष। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो सही आंसर होगा। ठीक है, अरविंद घोष से एक चीज और याद रखिएगा कि इन्होंने पांडिचेरी में अपना एक आश्रम बनाया था। ठीक है, और इन्होंने कुछ पुस्तक भी लिखी हैं, वो भी पुस्तक का नाम याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा जाता है। एक पुस्तक इनका बहुत है, new lamp for the old पुस्तक, ये किसने लिखा है? अरविंद घोष के द्वारा ही लिखा गया है। इसके अलावा भी इन्होंने मुल्कराज, मुल्कराज नेकुली, ये सब बहुत सारे बुक लिखे हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारा क्वेश्चन नंबर 28। क्वेश्चन नंबर 28 कह रहा है किसी राज्य की प्रथम महिला मुख्यमंत्री कौन थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, Sucheta Kripalani. अगर पूछ दे पहली राज्यपाल तब हो जाएगा सरोजिनी नायडू। ठीक है, अगर विजय लक्ष्मी पंडित की बात करते हैं तो इनसे याद रखिएगा कि विजय लक्ष्मी पंडित जो थी वो प्रथम महिला भारतीय राजदूत थी और साथ ही साथ संयुक्त राष्ट्र महासभा की प्रथम अध्यक्ष भी विजय लक्ष्मी पंडित ही थे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 29। क्वेश्चन नंबर 29 कह रहा है कि संगीत के क्षेत्र में ख्याति प्राप्त कितने व्यक्तियों को अब तक भारत रत्न प्रदान किया गया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, 5 व्यक्तियों को प्राप्त किया गया है। देखिए सबसे पहले उन्नीस सौ अंठानवे में एम एस सुब्बलक्ष्मी को मिला है, फिर उन्नीस सौ निन्यानवे में रविशंकर को दिया गया था, फिर 2001 में लता मंगेशकर और उस्ताद बिस्मिल्लाह खान को दिया गया था और सबसे लास्ट 2008 में भीमसेन जोशी को भारत रत्न दिया गया था। तो संगीत के क्षेत्र में यहाँ पे ऑप्शन दिया हुआ है 2 4 3 5, तो सही आंसर होगा जो हो जाएगा ऑप्शन नंबर 5। ठीक है, भारत रत्न की अगर हम बात करते हैं तो भारत रत्न सर्वप्रथम कब दिया गया था? उन्नीस सौ चौवन में, ये भी याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 30। क्वेश्चन नंबर 30 कह रहा है कि विश्व ठहाका दिवस कब मनाया जाता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 10 जनवरी को मनाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 31। क्वेश्चन नंबर 31 कह रहा है मोडेम नाम निम्नलिखित में से लिया गया है। तो मोडेम का फुल फॉर्म क्या होता है? मॉड्यूलेटर और डीमॉड्यूलेटर। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। और ये मॉड्यूलेटर करता क्या है? एक कंप्यूटर से रिलेटेड एक डिवाइस है जो कंप्यूटरों के बीच लिंक जोड़ता है, उसी को हम लोग मोडेम बोलते हैं, मॉड्यूलेटर डीमॉड्यूलेटर।
नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty two. Question number thirty two कह रहा है प्रथम भारतीय महिला जो भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस की अध्यक्ष बनी, तो इसको हम लोग देखे ही थे अभी कि तीन महिलाएं हैं, ठीक है, जो पहली थी एनी बेसेंट, फिर है भारतीय की अगर हम बात करते हैं तो सरोजिनी नायडू और एक है नलिनी सेन गुप्ता। तो यहाँ भारतीय की बात कर रहा है तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number D Sarojini Naidu, जो 1925 के कानपुर अधिवेशन में अध्यक्षता की थी, ठीक है, और एनी बेसेंट 1917 में की थी। चलिए अब बढ़ते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty three. Question number thirty three कह रहा है कि नेटिविटी चर्च कहाँ स्थित है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा बेथलेहम में, मतलब ऑप्शन नंबर बी होगा वो सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty four. Question number thirty four कह रहा है कि जब कोई व्यक्ति रोता है तो इसके सक्रियण के कारण नाक से जल विसर्जन होता है, सक्रियता के कारण नाक से जल विसर्जन होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, अशुकारी ग्रंथि के सक्रियता के कारण होता है, ठीक है। अशुक्राथी ग्रंथि के कारण ही हम लोग या तो जब जरूरत से ज़्यादा खुश होते हैं तब आंख से आंसू आ जाता है, या फिर जरूरत से ज़्यादा डर जाते हैं तो आंख से आंसू आ जाता है, ठीक है। चलिए अब बात करते हैं अपने अगले क्वेश्चन की तरफ, जो कि हमारा question number thirty five. Question number thirty five कह रहा है कि पाद पादपों में मूल रोमों की मूल भूमिका है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, मृदा से खनिज लवण और जल अवशोषित करना ही उसकी मुख्य भूमिका है। नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty six. Question number thirty six कह रहा है कि तत्व एक्स एक्स ऑक्साइड का एक निर्माण करता है जिसका सूत्र एक्स टू ओ थ्री है। तत्व एक्स का आवर्त सारणी ब्लैंक की भांति समान समूह होने की संभावना अधिक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा एल्युमिनियम की भांति, यानी option number C. Next question है question number thirty seven, blank ascaris का साधारण नाम है, तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो क्या हो जाएगा, राउंड बॉम्ब, यानी option number A. Next question है क्वेश्चन नंबर थर्टी एट, कह रहा है निम्न में से लाल संवहनीय संयोजी ऊतक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो क्या हो जाएगा, रुधिर। रुधिर जो है वो क्या है, लाल संवहनीय संयोजिक ऊतक है, ठीक है। अगर संयोजिक ऊतक की बात करते हैं तो ये विभिन्न अंगों और ऊतकों को संबंध करता है तथा उनमें कुछ अवलंब भी देता है, ठीक है। संयोजिक ऊतक जनरली तीन प्रकार के होते हैं, एक होता है वास्तविक संयोजिक ऊतक, एक होता है कंकाल ऊतक और एक होता है तरल ऊतक, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, संवहन ऊतक भी कहते हैं, ठीक है। चलिए अब क्वेश्चन नंबर है, नेक्स्ट क्वेश्चन है question number thirty nine. Question number thirty nine कह रहा है कि क्षार के संबंध में निम्न में से कौन सा सही नहीं है, कौन सा सही नहीं है ये पूछ रहा है आपसे। तो लाल लिटमस को नीला कर देता है, तो ये तो सही है। इनका स्वाद कसैला होता है, ये भी सही है। नीले लिटमस को लाल कर देता है, ये सही नहीं है। और यह जलीय अथवा द्रव विलयनों में ओ एच प्लस आयन का निर्माण करता है, तो ये क्या है, सही है, ठीक है। ये जनरली क्या होगा, हाइड्रो ऑक्साइड आयन जिसको हम लोग बोलते हैं। ठीक है, तो यहाँ जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, नीले लिटमस को लाल कर देता है। ये क्या है, सही नहीं है। ठीक है, ये जनरली अगर हम बात एसिड की करते हैं तो यहाँ पे याद रखिएगा एसिड जो होगा वो H प्लस आयन देगा और जो बेस होगा मतलब अम्लीय जो अम्ल जो होगा वो जलीय विलयन में H प्लस आयन देता है और जो क्षारक होता है वो OH माइनस आयन देता है। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 40। क्वेश्चन नंबर 40 कह रहा है अभी तक वैज्ञानिकों द्वारा पदार्थ की कितनी अवस्थाएं तय की गई है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, 5 किया गया है। सॉलिड, लिक्विड, गैस जिसको ठोस, द्रव और गैस बोलते हैं। चौथा क्या है, प्लाज्मा, और पांचवा क्या है, बोस आइंस्टीन। तो कितने हो गए, 5। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 41। क्वेश्चन नंबर 41 कह रहा है कि लार ग्रंथि से ब्लैंक एंजाइम स्रावित होता है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number C, amylase enzyme जो होता है वो स्रावित होता है। अगर हम बात करते हैं कि मनुष्य में, तो मनुष्य में 3 जोड़ी लार ग्रंथियां पाई जाती है। अगर हम बात लार की करते हैं तो लार में 90% भाग जल होता है और 10% भाग क्या होता है, एंजाइम होता है। और लार में जनरली 2 एंजाइम पाया जाता है, एक होता है टाइलिन और एक होता है लाइसोजाइम। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 42। क्वेश्चन नंबर 42 कह रहा है कि जब कोई वस्तु एक समान गति से गति कर रहा हो तो इसका त्वरण क्या होगा। तो उसका त्वरण क्या हो जाएगा, शून्य हो जाएगा। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। देखिए यदि अगर समय के साथ वस्तु का वेग बढ़ जाता है तो त्वरण धनात्मक होगा यानी पॉजिटिव होगा, और अगर समय के साथ वस्तु का वेग घट जाता है तो त्वरण जो होगा वो मतलब एक्सेलरेशन जो होगा वो निगेटिव एक्सेलरेशन होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 43। क्वेश्चन नंबर 43 कह रहा है किसी ऋणात्मक परिमेय संख्या का व्युत्पन्न जो होगा वो क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए, एक ऋणात्मक परिमेय संख्या होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 44। क्वेश्चन नंबर 44 कह रहा है कि यदि आप एक गिलास को पानी और बर्फ से पूरी तरह भरते हैं और बर्फ पूरी तरह गल जाती है तो क्या होगा। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, जो जल स्तर है वो क्या रहेगा, पूर्ववत रहेगा। यहाँ से एक चीज और याद रखिएगा, बहुत बार एग्जाम में पूछा गया है कि जब बर्फ पानी में तैरता है तो उसके आयतन का 1/10 भाग पानी के ऊपर रहता है और 9/10 भाग पानी के भीतर रहता है। क्लियर है। चलिए अब नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 45। क्वेश्चन नंबर 45 कह रहा है कि द्रव्यमान अपॉन में द्रव्यमान बटा आयतन दिया हुआ है इज इक्वल टू क्या होगा। तो द्रव्यमान अपॉन आयतन अगर दिया हुआ है तो इसके बराबर क्या होता है, घनत्व होता है। ठीक है, और घनत्व से एक चीज, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। घनत्व यानी डेंसिटी, डेंसिटी से याद रखिएगा कि डेंसिटी का जो एसआई यूनिट होगा वो क्या होता है, केजी पर मीटर क्यूब।
नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 46। क्वेश्चन नंबर 46 कह रहा है कि निम्न में से कौन सा रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है। तो देखिए दो परिवर्तन होता है, एक भौतिक परिवर्तन एक रासायनिक परिवर्तन। तो भौतिक परिवर्तन की अगर हम बात करते हैं तो भौतिक परिवर्तन वह परिवर्तन है जिसमें पदार्थ पुनः मूल रूप में प्राप्त किया जा सकता है, और रासायनिक परिवर्तन वह परिवर्तन है जिसमें पदार्थ को हम लोग दोबारा उस रूप में मूल रूप में नहीं लेके आ सकते हैं। जैसे कागज का जलना, एक बार जला देंगे राख हो जाएगा, उसको हम दोबारा कागज नहीं बना सकते हैं। तो इसमें रासायनिक परिवर्तन का उदाहरण नहीं है पूछ रहा है आपसे, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, जल का जल वाष्प में परिवर्तन। ये जल वाष्प को फिर हम लोग कंडेंसेट कर लेंगे तो वो फिर जल में कन्वर्ट हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 47। क्वेश्चन नंबर 47 कह रहा है कि निम्न में से आघात वर्धनीय धातु कौन सी है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी यानी गोल्ड। ठीक है, धातुओं में सबसे अधिक आघातवर्ध क्या होता है? सोना ही होता है, और इसके बाद कौन होता है? चांदी होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन अगर हम बात करते हैं तो नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 48, अंतर्वेशी विभोजितक पाए जाते हैं। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा पत्तियों के तल में पाए जाते हैं। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 49, हाइड्रोजन का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास निम्न में से किसके समान होता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, क्षारीय धातुओं के समान होता है। ठीक है, अगर हम इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कर, की बात करते हैं तो इलेक्ट्रॉनिक विन्यास से आप लोग भलीभांति परिचित होंगे कि कक्षाओं और उपकक्षाओं में इलेक्ट्रॉनों के वितरण को परमाणु का इलेक्ट्रॉनिक विन्यास कहा जाता है। ठीक है, हाइड्रोजन से एक चीज याद रखिएगा कि हाइड्रोजन की खोज 1766 में हेनरी कैवेंडिश के द्वारा किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 50। क्वेश्चन नंबर 50 कह रहा है कि आपतित किरण और परावर्तित किरण के बीच का कोण 80 डिग्री है, तो आपतित किरण का मान क्या होगा? तो 40 डिग्री होगा। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 51, निम्नलिखित में से कौन यह बताता है कि तत्वों के गुण उनके परमाणु संख्या का आधुनिक कार्य है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, यानी आधुनिक आणविक नियम बताता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 52। क्वेश्चन नंबर 52 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी घटना द्वारा पौधे केवल एक जनक द्वारा रोग मुक्त में उगाया जा सकता है? तो ऊतक संवर्धन द्वारा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 53, वह वस्तुएं जिन वह वस्तुएं जिनका गंध एसिडिक तथा बेसिक माध्यम में बदलता है उसको क्या कहते हैं? तो उसको कहते हैं ऑल्फैक्टरी संकेतक। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 54। क्वेश्चन नंबर 54 कह रहा है कि जब प्रकाश एक सघन माध्यम से विरल माध्यम में प्रवेश करता है तो इसकी गति पर क्या प्रभाव पड़ता है? तो इसका जो सही आंसर होगा कि जब एक सघन माध्यम से वो विरल माध्यम में जाएगा तो उसकी गति क्या होगा? बढ़ेगा। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। प्रकाश की अगर हम बात करते हैं तो कुछ याद रखिएगा, सबसे ज़्यादा उसकी गति जो होती है वो निर्वात में होती है, और निर्वात में कितना होता है? Three into ten to the power eight metre per second होता है। साथ ही साथ कुछ और याद रखिएगा, पानी में पानी में याद रखिएगा two point two five into ten to the power eight metre per second होता है, और कांच में याद रखिएगा two into ten to the power eight metre per second होता है। क्लियर है? चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 55। क्वेश्चन नंबर 55 कह रहा है कि एक डायमंड में प्रत्येक कार्बन परमाणु ब्लैंक से बंधे होते हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा चार। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा चार अनकार्बन परमाणुओं से बंधे हुए होते हैं। देखिए अगर हम डायमंड की बात करते हैं तो इसमें जो दो कार्बन परमाणु होता है, दो कार्बन परमाणु के बीच एक त्रिबंध पाया जाता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 56। क्वेश्चन नंबर 56 कह रहा है कि एल्युमिनियम धातु केवल निम्नलिखित द्वारा निष्कर्षित किया जाता है। तो एल्युमिनियम को सिर्फ और सिर्फ इलेक्ट्रोलाइसिस प्रोसेस यानी विद्युत अपघटन प्रोसेस के द्वारा निष्कर्षण किया जाता है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा इलेक्ट्रोलीज के द्वारा निष्कर्षित किया जाता है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 57, अमीबा पैरामीशियम और बैक्टीरिया ब्लैंक द्वारा बनते हैं। तो देखिए बाइनरी विखंडन के द्वारा बनते हैं, बहु विखंडन के द्वारा भी और बडिंग के द्वारा भी। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर हो जाएगा, ये सभी। अमीबा पैरामीशियम ये सबसे याद रखिएगा कि अमीबा पैरामीशियम जो है वह प्रोटोजोआ संघ से संबंधित है और इस संघ में, प्रोटोजोआ संघ में प्राणियों में प्रजनन जो होता है वो अलैंगिक और लैंगिक दोनों विधियों के द्वारा होता है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 58, गति करती हुई ये कार विपरीत दिशा में आती हवा का सामना करती है तो कार पर हवा द्वारा किया गया कार्य क्या होगा? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, ऋणात्मक होगा। देखिए अगर अपोजिट दिशा में आएगा तो ऋणात्मक होगा, अगर सेम दिशा में होगा तब क्या होगा, तब पॉजिटिव होगा, मतलब धनात्मक होगा। सिंपल सा कहने का मतलब है कि अगर बल जो होगा वो विस्थापन के विपरीत होगा तो कार्य ऋणात्मक होगा, अब बल जो है वो विस्थापन के समांतर होगा तो कार्य क्या होगा, धनात्मक होगा। अब बल और विस्थापन दोनों अगर लंबवत हो जाएगा, मतलब परपेंडिकुलर हो जाएगा, तो जो हमारा कार्य होगा वो जीरो हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 59। क्वेश्चन नंबर 59 कह रहा है कि हेलोजन में ब्लैंक होता है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, दो गैस एक तरल और दो ठोस होता है। अगर हम बात करते हैं तो दो हेलोजन की, तो इसमें फ्लोरीन और क्लोरीन ये दो क्या हो गया, गैसीय अवस्था में पाया जाता है, और आयोडीन और एस्टेटिन दोनों ठोस अवस्था में पाया जाता है, और ब्रोमीन एक द्रव धातु पाया जाता है। तो दो गैस एक तरल और दो ठोस होगा, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 60। क्वेश्चन नंबर 60 कह रहा है कि विभवांतर भी और विद्युत धारा आई के बीच संबंध की खोज किसने की थी? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, ओम ने किया था। और ओम का नियम क्या है, V directly proportional to I. अब जहां पर एक कांस्टेंट लग जाएगा आर, मतलब ओम का जो नियम ये कहता है कि यदि चालक की भौतिक अवस्था जैसे ताप इत्यादि में कोई परिवर्तन ना हो तो चालक के सिरे पर लगाया गया विभवांतर उसमें प्रवाहित धारा के अनुक्रमानुपाती होगी, मतलब प्रोपोर्शनल होगा। यदि किसी चालक के दो बिंदुओं के बीच अगर विभवांतर V वोल्ट हो और उसमें प्रवाहित धारा आई एम्पियर हो तो ओम के अनुसार क्या हो जाएगा, V directly proportional to I. और फिर हम लोग इस डायरेक्टली प्रोपोर्शनल को हटाएंगे और वहाँ एक कांस्टेंट लगाते हैं तो V is equal to हम लोग उसको बोलते हैं आर आई। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 61। क्वेश्चन नंबर 61 कह रहा है कि मुंगेर जो बिहार में है को अपनी राजधानी बनाने वाला पाल शासक कौन था? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, देवपाल था। ठीक है, अगर हम पाल वंश की बात करें थे तो पाल वंश का संस्थापक कौन था? गोपाल था। पाल वंश के एक और शासक से याद रखिएगा, धर्मपाल। ठीक है, धर्मपाल जो था वो पाल वंश का एक बहुत प्रतापी राजा बोल सकते हैं आप, वो था। और धर्मपाल ने ही विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना करवाया था। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 62। क्वेश्चन नंबर 62 कह रहा है कि भारत छोड़ो आंदोलन के दौरान 11 अगस्त 1942 को सचिवालय पटना के समीप झंडा फहराने के क्रम में सात छात्रों की मौत पुलिस की गोली से हो गई थी। इन छात्रों की जुलूस पर गोली चलाने का आदेश दिया था कौन से जिला न्यायाधीश ने? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा option number B, W G Achar ने। और उसमें सात लोग शहीद हो गए थे, सात छात्र, जिनका नाम उमाकांत था, एक का रामानंद था, एक का राजेंद्र सिंह, राम गोविंद सिंह, सतीश प्रताप झा, जगपति कुमार, देवीपद चौधरी, ये सब उनके नाम थे। नाम आपको याद रखने की जरूरत नहीं है ऐसे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 63। क्वेश्चन नंबर 63 कह रहा है कि निम्नलिखित में से राज्यसभा के विषय में कौन सा कथन सही नहीं है, ये पूछ रहा है। ठीक है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा, देखिए सही नहीं है पूछ रहा तो यह भंग नहीं किया जा सकता है, तो ये सही नहीं है तो ये ये तो नहीं होगा। इसका कार्य पाँच वर्षों का पाँच वर्षों का होता है, तो ये हो जाएगा क्योंकि इसका जो कार्यकाल है वो कितने वर्ष का होता है, छः वर्ष का होता है। ठीक है, क्लियर है। राज्यसभा से एक चीज याद रखिएगा कि राज्यसभा का जो गठन होता है वो अनुच्छेद 80 के तहत होता है। ठीक है, और राज्यसभा का गठन कब हुआ था? उन्नीस सौ बावन ईस्वी में। राज्यसभा में सबसे अधिक प्रतिनिधि अभी उत्तर प्रदेश का है और राज्यसभा में जो सदस्यों की अधिकतम संख्या हो सकती है वो अभी 250 हो सकती है। ये दोनों तो क्या है, सही ही है कि प्रत्येक दो वर्षों के बाद एक तिहाई सदस्यों का कार्यकाल समाप्त हो जाता है, इसके सदस्य तीस वर्ष से कम आयु के नहीं होंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 64, मूल अधिकार के संदर्भ में निम्नलिखित में से कौन सा कथन सही है, यहां पूछ रहा है। तो ऑप्शन नंबर डी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा, उच्चतम न्यायालय के मूल क्षेत्राधिकार के अंतर्गत नहीं आते हैं। ठीक है, चलिए नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 65। क्वेश्चन नंबर 65 कह रहा है कि निम्न में से किसे दक्षिण गंगोत्री के नाम से जाना जाता है? तो आप लोग कुछ नाम सुने होंगे, एक दक्षिण गंगोत्री, एक मैत्री, एक भारती, ये तीनों क्या है, अंटार्कटिका में शोध केंद्र है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, भारत का प्रथम अंटार्कटिका शोध केंद्र कौन है, दक्षिण गंगोत्री है। और इसकी स्थापना कब हुई थी, उन्नीस सौ बेरासी में। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 66। क्वेश्चन नंबर 66 कह रहा है कि भारतीय गन्ना अनुसंधान संस्थान स्थित है। तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा लखनऊ में। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। गन्ना अनुसंधान संस्थान जो है वो लखनऊ में स्थित है और कब, वो 1952 में इसकी स्थापना किया गया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 67, महाविस्फोटक सिद्धांत किससे संबंधित है? तो महाविस्फोटक सिद्धांत ब्रह्मांड की उत्पत्ति से संबंधित है। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है 68, पृथ्वी की आयु निर्धारित करने में निम्नलिखित में से कौन सी विधि का प्रयोग करते हैं? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा यूरेनियम डेटिंग विधि, यानी ऑप्शन नंबर हमारा सही आंसर होगा। पृथ्वी की आयु लगभग लगभग 4.6 अरब वर्ष माना गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 69, महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के कारण क्या है? तो महासागर में ज्वार भाटा की उत्पत्ति के कारण है सूर्य और चंद्रमा का संयुक्त प्रभाव, यानी ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 70 कि एशिया की सबसे लंबी नदी कौन है? तो यांगत्ज़ी जो है वो एशिया की सबसे लंबी नदी है, तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इसकी लंबाई लगभग लगभग पाँच हज़ार सात सौ संतानवे किलोमीटर है और ये नदी तिब्बत के पठार से निकलती है और चीन सागर में जाके गिर जाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 71, व्यापारिक पवनें कहाँ से चलती है? तो इसका जो सही आंसर होगा व्यापारिक पवनें जो होती हैं उपोष्ण उच्च दाब से चलती हैं, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम बात करते हैं कि व्यापारिक पवनें, व्यापारिक पवनें होती क्या है, तो जनरली देखिए लगभग 30 डिग्री उत्तरी और दक्षिणी अक्षांशों के क्षेत्र या उपोष्ण उच्च वायुदाब कटिबंधों से भूमध्य रेखीय निम्न वायुदाब कटिबंधियों की ओर दोनों गोलार्धों में वर्ष भर निरंतर प्रवाहित होने वाले पवन को ही हम लोग क्या बोलते हैं, व्यापारिक पवन बोलते हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 72। क्वेश्चन नंबर 72 कह रहा है कि निम्नलिखित में से कौन सी भूमध्य सागरीय जलवायु की विशेषता है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर सी, शीत ऋतु में वर्षा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 73। क्वेश्चन नंबर 73 कह रहा है कि ओजोन परत बताती है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर डी, पृथ्वी की सतह से लगभग 32 से 60 किलोमीटर ऊपर वायुमंडल की परत। ठीक है, ओजोन परत से एक चीज याद रखिएगा कि ओजोन परत की जो मोटाई मापने की इकाई है वो है डॉब्सन। ठीक है, और ये ओजोन परत हमें क्या पराबैंगनी किरणों से बचाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर फोर्टी सेवेंटी फोर। 74 कह रहा है कि पायस एक कोलाइड होता है। तो पायस क्या है? द्रव में द्रव का मिश्रण है, जैसे कि हम लोग एज फॉर एग्जांपल बोल सकते हैं दूध, तो द्रव में द्रव का मिश्रण है, तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी। अगर हम द्रव में गैस की विलयन की बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा वायु की आर्द्रता। अगर हम लोग गैस में द्रव की विलयन की बात करते हैं तो इसका एग्जाम्पल हो जाएगा ब्रोमीन या अमोनिया, और ठोस में गैस का बात करेंगे विलयन तब इसका एग्जाम्पल हो जाएगा कपूर, कैम्फर। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 75। क्वेश्चन नंबर 75 कह रहा है माई लाइफ माई मिशन निम्न में से किसकी आत्मकथा है? तो ये बाबा रामदेव की आत्मकथा है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 76। क्वेश्चन नंबर 76 कह रहा है कि भारत की सबसे लंबी सुरंग जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? तो जवाहर टनल किस राज्य में स्थित है? जम्मू और कश्मीर, जम्मू और कश्मीर जो हमारा केंद्र शासित प्रदेश है उसमें स्थित है। तो ऑप्शन नंबर ए जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, अगर हम बात जवाहर टनल की करते हैं तो ये बनिहाल दर्रा को जम्मू, बनिहाल दर्रा से जम्मू से कश्मीर जाने के का मार्ग जो होता है वो गुजरता है। ठीक है, कभी-कभी ये क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कि जवाहर सुरंग कहाँ अवस्थित है, तो ये बनिहाल दर्रा में अवस्थित है। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 77, भारत में सबसे अधिक साक्षर संघ राज्य क्षेत्र कौन है? ठीक है, तो ये 2011 के जनगणना से क्वेश्चन है। एक क्वेश्चन आप लोगों को एग्जाम में भी देखने के लिए कम से कम से मिलेगा 2011 के जनगणना से। ठीक है, तो अगर हम बात करते हैं इस क्वेश्चन के आंसर का, तो सबसे ज़्यादा जो लिटरेसी रेट था कोई भी यूनियन टेरिटरीज में, तो वो है लक्षद्वीप। तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। 2011 के जनगणना के अनुसार लक्षद्वीप का जो साक्षरता दर है वो 92.28% है। ठीक है, लक्षद्वीप से एक चीज याद रखिएगा कि 2011 के जनगणना के अनुसार जो लक्षद्वीप है वो जनसंख्या और क्षेत्रफल दोनों की दृष्टि से सबसे छोटा केंद्र शासित प्रदेश है। जनसंख्या की दृष्टि से सबसे बड़ा केंद्र शासित प्रदेश की अगर बात करते हैं तो वो हो जाएगा दिल्ली। ठीक है, एक क्वेश्चन और याद रखिएगा कि सबसे अधिक लिंगानुपात वाला केंद्र शासित प्रदेश कौन है, तो हो जाएगा पुडुचेरी। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 78, तीसरी कसम फिल्म किनकी उपन्यास पर आधारित है? तो जो तीसरी कस-, कसम है वो फणीश्वर नाथ रेणु के उपन्यास पर आधारित है। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। इनका एक फणीश्वर नाथ रेणु का उपन्यास का भी नाम था तीसरी कसम, और उसी पे ये फिल्म बना हुआ है तीसरी कसम। ठीक है, फणीश्वर नाथ रेणु से एक चीज याद रखिएगा, इनका एक बुक है मैला आंचल, जो ना जाने कितने बार एग्जाम में पूछा गया है। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 79, निम्नलिखित में से कौन से देश मैकमोहन रेखा के दोनों ओर स्थित है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा ऑप्शन नंबर बी, भारत और चीन के बीच मैकमोहन रेखा है, जो कि 1914 में निर्धारित किया गया था। लेकिन अभी एट प्रेजेंट भारत मैकमोहन रेखा को, चीन मैकमोहन रेखा को नहीं मानता है। ठीक है, तो ऑप्शन नंबर बी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है क्वेश्चन नंबर 80। क्वेश्चन नंबर 80 कह रहा है कि महात्मा गांधी ने अपना रंग भेद के विरुद्ध आंदोलन कहाँ शुरू किया है? तो इसका जो सही आंसर होगा वो हो जाएगा कि दक्षिण अफ्रीका के नटाल प्रांत में उन्होंने किया था। तो ऑप्शन नंबर सी जो होगा वो हमारा सही आंसर होगा। ठीक है, तो ये था आज का जो आपका 80 सेट का क्वेश्चन रहता है, एक सेट में टोटल 80 क्वेश्चन थे, उनका डिस्कशन। आशा करता हूं कि आप लोगों को सारे क्वेश्चंस क्लियर हो गए होंगे, समझ में आ गया होगा। तो कैसा लगा आप लोगों को ये वीडियो कमेंट करके जरूर बताइएगा। अगर इस वीडियो से आप लोगों को कुछ सीखने के लिए मिला है तो एक लाइक जरूर कर दीजिएगा। साथ ही साथ आप लोग इसका pdf पहले ग्रुप से डाउनलोड कर लीजिएगा, अटेम्प्ट कीजिएगा और कमेंट में आप लोग मार्क्स बताइएगा कि आप लोगों का कितना मार्क्स आ रहा है। Thanks for watching.